दोस्तों, अभी के टाइम में अगर आप कोई smartphone लेने की सोच रहे हैं तो काफ़ी अच्छा टाइम है smartphone बाय करने का, क्योंकि अमेजन के Republic Day Sale में बहुत सारे ऐसे smartphone हैं जिन पे काफ़ी अच्छा अच्छा डिस्काउंट देखने को मिल रहा है। तो मैंने भी इस Republic Day Sale के अंदर छह ऐसे smartphone चूज किए हैं जिनकी प्राइस आठ हजार से लेके और साठ हजार के बीच में आती है। तो जिनको लो बजट का फोन लेना है उनके लिए भी ये video है, जिनको मिड रेंज का फोन लेना है उनके लिए भी ये video है, और जिनको हाई रेंज का फोन लेना है उनके लिए भी ये video है। वो छह फोन कौन कौन से हैं और किस प्राइस पॉइंट पे उनमें क्या कुछ फीचर्स आपको देखने को मिलता है, ये सारी कुछ बातें हम इसी video में करेंगे। लेकिन उसके पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल नोटिफिकेशन भी दबा दीजिए, जिससे मैं कोई भी नया video डालूं तो उसका अपडेट सबसे पहले आपको मिल जाए।
तो मैं शुरुआत करूंगा इस video के सबसे सस्ते फ़ोन से, जो कि है सैमसंग गैलेक्सी M13। देख सकते हैं ये फ़ोन आपको ऑफर के साथ आठ हज़ार पाँच सौ उनचास रुपये का पड़ेगा। वैसे अगर इस पेज पे आप क्लिक करके जाएंगे तो देख सकते हैं यहाँ साढ़े नौ हज़ार के आसपास प्राइजेस दिखा रहा है, लेकिन यहाँ पे नीचे की तरफ देखेंगे कि यहाँ पे नौ सौ उनचास रुपये का बैंक ऑफर भी है। तो अगर आपके पास एस बी आई का क्रेडिट कार्ड है या अगर किसी आपके दोस्त के पास एस बी आई का क्रेडिट कार्ड है तो आप साढ़े आठ हज़ार रुपये में सैमसंग का ये फोन आराम से खरीद सकते हैं अगर आप एक एंट्री लेवल फोन खरीदना चाहते हैं। इस प्राइस में आपको four G B RAM, sixty four G B की स्टोरेज मिल जाएगी, सिक्स थाउजेंड एम एच की बैटरी मिल जाएगी। प्रोसेसर की बात करें तो इसमें आपको एक्सिनोस 850 प्रोसेसर देखने को मिल जाएगा। अगर इसके कैमरे की बात करें तो यहाँ पे 50 मेगापिक्सल मेन सेंसर, 5 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड और 2 मेगापिक्सल का माइक्रो सेंसर मिल जाता है। और इसका जो फ्रंट कैमरा है वो 8 मेगापिक्सल का है। सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस की बात करें तो ये एंड्रॉइड 12 के साथ आता है और वन you आई 4 के साथ आता है। 6.6 इंच की इसमें आपको एलसीडी डिस्प्ले देखने को मिल जाती है जो कि फुल एच डी रेजोल्यूशन के साथ आती है। तो एंट्री लेवल के हिसाब से ये फोन बुरा नहीं है। अगर आप अपने पेरेंट्स को देना चाहते हैं या कोई ऐसे पर्सन है जिनको बहुत ज्यादा हार्ड यूज नहीं है फोन का तो इसको ले सकते हैं। थोड़ा सा डिसएडवांटेज इसमें यह है कि एक्सिनोस 850 प्रोसेसर इसमें आता है। तो आमतौर पे ये कहा जाता है कि सैमसंग के जो एक्सिनोस प्रोसेसर होते हैं वो मीडियाटेक या स्नैपड्रैगन के प्रोसेसर जैसे काम नहीं करते, थोड़े समय के बाद वो थोड़ा सा स्लो होने लगते हैं। बाकी प्राइस के हिसाब से काफी वैल्यू फॉर मनी डील लगी मुझे। अब बढ़ते हैं इससे थोड़ा सा और ऊपर अगले फोन की तरफ जो कि है रियलमी का नार्जो 50। अगर आपको 5G से मतलब नहीं है और आपके पास 10,000 से नीचे का बजट है और आपको हाई परफॉर्मेंस वाला फोन चाहिए तो ये फोन आप आंख बंद करके ले सकते हैं अभी के टाइम में, क्योंकि इसके अंदर लगा हुआ है MediaTek Helio G ninety six processor और प्राइस देखिए बैंक ऑफर के साथ ये फोन आपको आठ हजार नौ सौ निन्यानवे यानी कि सिर्फ नौ हजार रुपए में आपको मिल जाएगा। अगर और ज्यादा डिटेल में जाए बैंक ऑफर में यहाँ पे नौ सौ निन्यानवे यानी कि लगभग हजार रुपए का डिस्काउंट मिल जाएगा एसबीआई के कार्ड पे। इस फोन की अच्छी बात क्या है कि अगर ये फोन आपको नौ हजार रुपए में मिलता है तो उस हिसाब से यहाँ पे प्रोसेसर काफी आपको पावरफुल मिलता है, हीलियो जी नाइनटी सिक्स। पहले ये प्रोसेसर आपको रियलमी 7 में देखने को मिलता था जो कि पंद्रह सोलह हजार के आसपास का फोन था। अगर कोई गेमिंग वगैरह करना चाहता है या किसी को अगर हाई परफॉर्मेंस फोन चाहिए तो इस प्रोसेसर के साथ जा सकता है इस प्राइस रेंज में। इसके साथ अच्छी बात क्या लगी कि यहाँ पे आपको कोई भी आउटडेटेड डिस्प्ले देखने को नहीं मिलती है। हालांकि ये डिस्प्ले आईपीएस है, सुपर अमोलेड नहीं है, लेकिन फिर भी प्राइस को देखते हुए ये बिल्कुल भी बुरी बात नहीं है। आपको कोई भी आउटडेटेड वाटर ड्रॉप नॉच वाला डिजाइन नहीं मिलता है और ये डिस्प्ले 120 ट्वेंटी रिफ्रेश रेट के साथ आती है। तो एक तो प्रोसेसर अच्छा है, ऊपर से 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट है, कैमरा भी अच्छा है, 50 मेगापिक्सल का मेन कैमरा है, ट्रिपल कैमरे दिए गए हैं, तो दो दो मेगापिक्सल वाले सेंसर की बात नहीं करते हैं। और इसका फ्रंट कैमरा 16 मेगापिक्सल का है। तो अभी आप देखो कि अगर ये फोन आपको नौ हजार रुपए में मिल रहा है तो एक अच्छा प्रोसेसर, अच्छा रिफ्रेश रेट वाला डिस्प्ले और साथ में डिसेंट कैमरा भी आपको मिल जाता है। पाँच हजार एम एच की इसमें आपको बैटरी मिल जाती है और 33 वाट का फास्ट चार्जर भी मिल जाता है। अभी नौ हजार रुपए में आपको क्या ही चाहिए। इसके अलावा L P D D R four X RAM है और U F S two point one storage है, जो कि कुल मिला के काफी बेहतरीन पैकेज मुझे लगता है। अगर आपको फाइव जी यूज नहीं करना है तो आप आंख बंद करके इस फोन को इस प्राइस पॉइंट पे ले सकते हैं। अब बढ़ते हैं अगले फोन की तरफ, जो कि है आईकू का iQOO Z six lite five G. ये फोन यहाँ पे आपको बैंक ऑफर के साथ ग्यारह हजार दो सौ उनचास रुपए में देखने को मिल जाता है और ये फाइव जी फोन है। इसमें आपको स्नैपड्रैगन 4 जेन 1 प्रोसेसर देखने को मिल जाता है। अगर यहाँ इसके मेन पेज पे आप जाएंगे तो यहाँ आपको काफी हाई प्राइस दिखाएगा, लगभग साढ़े पंद्रह हजार रुपये। लेकिन जब आप बैंक ऑफर अप्लाई करेंगे तो यहाँ ये फोन सिर्फ आपको ग्यारह हजार दो सौ उनचास रुपए में मिलेगा। यहाँ पे देख सकते हैं अमेजन के पेज पे ही लिखा हुआ है, मैं कोई अपनी तरफ से नहीं बोल रहा हूँ। अब यहाँ पे सब कुछ तो अच्छा है, आपको साढ़े ग्यारह हजार के आसपास फाइव जी फोन मिल जा रहा है, वो भी स्नैपड्रैगन 4 जेन 1 प्रोसेसर के साथ। डिस्प्ले में वन ट्वेंटी हर्ट्ज रिफ्रेश रेट भी है, लेकिन यहाँ पे ड्रॉबैक क्या लगता है कि यहाँ पे जो डिस्प्ले है वो वाटर ड्रॉप नॉच वाली है, छोटी सी नॉच दी गई है इसके अंदर। 5000 एम एच की बैटरी मिल जाती है। और एक चीज और है, travel adapter to be purchased separately, मतलब कि आपको चार्जर अलग से लेना पड़ेगा, इसके साथ में आपको चार्जर नहीं मिलेगा। ये बात मुझे अच्छी नहीं लगती है कि जो ब्रांड कम प्राइस में अच्छी वैल्यू देने के लिए जाने जाते हैं वो लोग भी बॉक्स में से चार्जर हटा रहे हैं। अगर इसके कैमरे की बात करें तो इस मेन कैमरा इसका 50 मेगापिक्सल का है, फ्रंट कैमरा इन्होंने यहाँ पे मेंशन नहीं किया है। एंड्रॉइड 12 के साथ आता है और फन टच ओएस जो वीवो में आपको देखने को मिलता है वही ओएस इसमें आपको देखने को मिल जाता है। तो अगर आपको सस्ते प्राइस में एक फाइव जी फोन चाहिए तो ये ले सकते हैं। बाकी कोई भी फोन 100% परफेक्ट नहीं होता है, तो ये चीज आपको चूज करना है कि कौन सा फोन आपके जरूरत के हिसाब से फिट बैठता है। अब बढ़ते हैं थोड़ा ऊपर के बजट में और चलते हैं अगले फोन की तरफ। अगर आपको हाई परफॉर्मेंस थोड़ा सा फ्लैगशिप लेवल का फोन चाहिए तो आईकू की तरफ से ही है आईकू नियो सिक्स फाइव जी। खासकर जो लोग गेमिंग वगैरह करना चाहते हैं या हैवी काम अपने फोन पे करना चाहते हैं गेमिंग और वीडियो एडिटिंग से रिलेटेड, वो लोग इस फोन की तरफ जा सकते हैं अगर आपका बजट है पच्चीस हजार रुपए। वैसे तो ये फोन सत्ताईस नौ सौ निन्यानवे का दिखा रहा है, लेकिन बैंक ऑफर के साथ ये फोन आपको पच्चीस हजार रुपए में मिल जाएगा। अच्छी बात क्या है कि इस फोन के अंदर आपको स्नैपड्रैगन 870 प्रोसेसर मिल जाता है, 80 वाट का फास्ट चार्जर मिल जाता है जो कि बहुत फास्ट आपके फोन को चार्ज करता है, एट जीबी रैम और वन ट्वेंटी एट जीबी स्टोरेज वाला ये वेरिएंट है और इसमें आपको 64 मेगापिक्सल का ओ I S वाला कैमरा मिल जाता है। डिस्प्ले की बात करें तो यहाँ पे 120 हर्ट्ज वाला ई फोर एमोलेड डिस्प्ले आपको मिल जाता है और यहाँ फ्रंट में पंच होल मिल जाता है, मतलब कि मॉडर्न डिजाइन वाला डिस्प्ले है और चीन वगैरह भी काफी यहाँ पे कम देखने को मिलता है। ट्रिपल रियर कैमरा है, 64 मेगापिक्सल का main camera, 8 megapixel ultra wide और 2 मेगापिक्सल का मैक्रो कैमरा यहाँ पे दिया गया है। 4700 एम एच की इसमें आपको बैटरी मिल जाती है, 360 हर्ट्ज का इसमें आपको टच सैंपलिंग रेट वगैरह मिल जाता है और गेमिंग के लिए काफी शानदार फोन है। देख सकते हैं यहाँ पे 7 लाख से ऊपर एन टू टू स्कोर है इसका, यूएफएस वन स्टोरेज भी दी गई है जो कि काफी फास्ट होती है। फाइव जी फोन है तो फ्यूचर प्रूफ भी है। कुल मिला के पच्चीस हजार के प्राइस पॉइंट पे अगर आपको कोई भी हाई परफॉर्मेंस फोन चाहिए तो iQOO Neo six five G को आप आराम से ले सकते हैं। आईक्यू के फोन्स वगैरह का हीटिंग मैनेजमेंट वगैरह भी काफी अच्छा होता है। अब बढ़ते हैं अगले फोन की तरफ जो कि है हमारा Samsung Galaxy S twenty F E five G. इसके बारे में मैंने एक सेपरेट video बनाया हुआ है कि क्या दो हज़ार तेईस में ये फोन लेना सही रहेगा या नहीं, लेकिन अभी ये फोन आपको पैंतीस से चालीस हजार रुपए के बीच में देखने को मिल रहा था कुछ टाइम पहले, लेकिन अभी सेल के दौरान ये फोन आपको उनतीस हजार नौ सौ निन्यानवे और अगर आप इस पे कार्ड वगैरह अप्लाई करते हैं तो साढ़े सात सौ रुपए का और इस पे डिस्काउंट मिल जाएगा। तो इस तरह से ये फोन अट्ठाईस साढ़े अट्ठाईस हजार रुपए के आसपास आप ले सकते हैं। स्नैपड्रैगन 865 प्रोसेसर के साथ ये फोन आता है और ये सैमसंग का फैन एडिशन वाला फोन है तो बिल्कुल प्रीमियम फील आने वाली है इस फोन के अंदर आपको। इसमें आपको फ्रेम वगैरह एल्यूमिनियम का मिल जाता है और कैमरा तो भाई इसका काफी जबरदस्त है। 6.5 इंच की 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट वाली एमोलेड डिस्प्ले है। पैंतालीस सौ एमएच की इसमें आपको बैटरी मिल जाती है। I P sixty eight rating है, मतलब कि डस्ट एंड वाटर रेजिस्टेंस है। अगर फोन कभी पानी में भी गिर जाए या फोन के ऊपर कभी पानी गिर जाए तो आपको कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। इसके अंदर जो प्रोसेसर है स्नैपड्रैगन 865 वो काफी स्टेबल प्रोसेसर है, चाहे आपको किसी भी तरह के काम करने हो। ट्रिपल रियर कैमरा है, मेन कैमरा 12 मेगापिक्सल का, अल्ट्रा वाइड 8 मेगापिक्सल का और 12 मेगापिक्सल का यहाँ पे टेलीफोटो लेंस भी आपको मिल जाता है। और जो इसका फ्रंट कैमरा है वो 32 मेगापिक्सल का है। तो कैमरा, डिस्प्ले और सैमसंग का वन यूआई कुल मिला के आपको काफी शानदार एक्सपीरियंस मिलने वाला है। अभी कुछ दिनों पहले ही इस फोन पे एंड्रॉइड 13 का अपडेट आया है और उम्मीद है कि आगे एक और अपडेट मिलेगा। हालांकि इस पे मैंने एक डिटेल्ड वीडियो बनाया हुआ है, मैं आई बटन में लिंक दे दूंगा, उसको आप देख सकते हैं। इस वीडियो को देखने के बाद तो आपको पता चल जाएगा कि इस फोन में कैसे क्या है। हालांकि उस वीडियो में मैंने बोला है कि इस पे आपको ज्यादा अपडेट नहीं मिलेंगे, लेकिन सैमसंग ने ये कहा है कि इस पे एंड्रॉइड 13 के बाद भी अभी अपडेट आपको मिलेंगे। बैटरी एमएच कम है, लेकिन कहीं ना कहीं थोड़ा सा मैनेज तो करना ही पड़ेगा। इतने कम प्राइस में सैमसंग का कोई फ्लैगशिप फोन आपको मिल रहा है। वैसे तो ये फोन 25 वाट तक की चार्जिंग को सपोर्ट करता है, लेकिन बॉक्स में आपको सिर्फ 15 वाट का चार्जर मिलता है। तो अगर आपका बजट तीस हजार के आसपास है, कोई फ्लैगशिप फोन लेना चाहते हैं सैमसंग की तरफ से, तो ये फोन ले सकते हैं। सारे फोन्स का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से चाहे तो इसकी करंट प्राइस चेक कर सकते हैं या वहीं से चाहे तो क्लिक करके आप बाय भी कर सकते हैं। और जब इतने सारे फोन मैंने एंड्रॉयड वालों के लिए बता ही दिए तो आईफोन वालों के लिए भी कुछ बता ही दिया जाए। तो आईफोन के लिए यहाँ पे एक ऑफर आपको दिख रहा है जो कि पिछले बिग बिलियन डे सेल में काफी चर्चित फोन था और वो है iPhone 13। और यहाँ पे आपको ये सेवन सेवन फोर्टी नाइन में देखने को मिल रहा है, यानी कि संतावन हजार सात सौ उनचास रुपए बैंक ऑफर वगैरह लगा के। हालांकि पिछले बिग बिलियन डे सेल में मैंने iPhone 13 52 के में लिया था। अगर iPhone 13 का डिटेल रिव्यू देखने हैं तो चैनल पे और भी वीडियो है इससे रिलेटेड, आप चैनल पे विजिट करके देख सकते हैं। तो यही थी कुछ पांच छह डील्स जो smartphone के ऊपर काफी अच्छी लगी मुझे Great Republic Day sale में अमेजन के ऊपर। लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहां से क्लिक करके आप चाहें तो देख सकते हैं या खरीद सकते हैं।
तो उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों को भी शेयर करें। मैं मिलता हूं आपसे अगली video में एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।